Jai Hind Dosto Mera नाम है रोहित डागर और हमारे यूट्यूब चैनल सरकारी जॉब इन्फो में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो दोस्तों यहाँ पे एक कोरिलेशन भर्ती का चार्ट हमारे सामने आ चुका है। हालांकि इस सेंटर की पहले भी चार्ट आ गया था, उसके ऊपर मैंने वीडियो बनाई थी, बट वो चार्ट में ओनली इन्फॉर्मेशन दी थी कि भर्ती कब होगी और कौन सी ट्रेड है। बट अब न्यू चार्ट आया है जिसमें भाई पूरी इन्फॉर्मेशन दी है कि आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, जैसे एएमसी सेंटर में हुआ था भाई, ठीक है। ईमेल के थ्रू कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको भेजने हैं, लास्ट डेट क्या है, पूरी इन्फॉर्मेशन दूंगा। तो ये वीडियो आपको एंड तक देख लेनी है। और अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल को भी Subscribe कर लेना भाई, ठीक है, क्योंकि आपके प्यार और सपोर्ट की वजह से हम आज इस मुकाम तक पहुँचे हैं। और बात कर लें भाई हमारे Instagram आईडी की, तो हमारे Instagram को भी फॉलो कर लेना, क्योंकि आपको वीडियो आने से पहले यहाँ पे आप अपडेट हो जाते हो पहले ही, क्योंकि यहाँ पे मैं फ़ोटो वोटो अपलोड कर देता हूँ और आपको ये चार्ट भी यहीं पे ही मिल जाएगा भाई, ठीक है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप सीधा वहाँ से जाके फॉलो कर सकते हो। और इस वीडियो में एम रखते हैं भाई डेढ़ सौ लाइक का, तो प्लीज़ डेढ़ सौ लाइक they देना। और मैं आपको बता दूं किसी भी यूट्यूबर ने ये वीडियो नहीं डाली है, और मैं आपको बता दूं मेरे डालने के बाद ये इसके ऊपर वीडियो आनी स्टार्ट हो जाएंगी, क्योंकि किसी ने नोटिस नहीं किया यहाँ पे। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जैसे कि आप देख सकते हो 58 गोरखा ट्रेनिंग सेंटर, इस सेंटर पे पहले भी चार्ट आ चुका था, जो कि जिसकी भर्ती 1 दिसंबर से स्टार्ट होने वाली थी और 31 जनवरी 2021 को इसका एग्ज़ाम होने वाला है। इस सेंटर में ओनली जीडी की भर्ती होने वाली है भाई, ठीक है। और यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पे जैसे कि आप पढ़ सकते हो कि कोरोना के चलते यहाँ पे स्मूथ कंडक्ट की जा रही है रिक्रूटमेंट रैली गोरखा की। तो यहाँ पे ऐसे बोला गया है। नीचे जैसे कि आप ए सेक्शन में पढ़ोगे यहाँ पे, तो यहाँ पे इन्होंने क्लियर बताया है कि जैसे कि यहाँ पे पढ़ सकते हो, यहाँ पे बोला है forward the scanned copy of the following document to the email ID. तो ईमेल आईडी यहाँ पे आप जैसे पढ़ सकते हो, यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ पढ़ के, 58GTcuhqdec 2020 at rate gmail dot com. Video के डिस्क्रिप्शन में भी मैं मेंशन कर दूंगा ईमेल आईडी, वहाँ से भी आप देख लेना। और बात कर लें आपकी लास्ट डेट कब है इस डॉ-, सभी डॉक्यूमेंट्स को भेजने की, तो 1 दिसंबर से आपको डॉक्यूमेंट्स भेजने स्टार्ट करने हैं और पाँच नवंबर, एक नवंबर से भेजने स्टार्ट करने हैं और 5 नवंबर तक आपको सभी डॉक्यूमेंट्स को भेज देने हैं। और 5 नवंबर के बाद आपका कोई भी डॉक्यूमेंट एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा, मतलब 6 नवंबर को आपको डॉक्यूमेंट्स नहीं एक्सेप्ट किया जाएगा, 1 से 5 के बीच में ही किया जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो वेरिफिकेशन एट this and. तो फिर नीचे बात कर लें डॉक्यूमेंट कौन-कौन से लेके जाने हैं, सॉरी भेजने हैं। तो यहाँ पे 10वीं की मार्कशीट होनी चाहिए आपके पास, पास वाली, और डोमिसाइल होना चाहिए आपके पास, ठीक है। और फिर गोरखा का सर्टिफिकेट होना चाहिए, गोरखा का सर्टिफिकेट होना चाहिए और रिलेशन सर्टिफिकेट होना चाहिए आपके पास, ठीक है। ये सभी आपको स्कैन करके भेज देने हैं इस ईमेल आईडी पे जो मैंने आपको बताया है। फिर नीचे आप यहाँ पे जैसे कि देख सकते हो कुछ यहाँ पे इन्फॉर्मेशन दी है जो कि आपको पढ़ लेनी है वीडियो को पॉज करके। यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पे बोला गया कि जो आप ईमेल आईडी पर डॉक्यूमेंट्स भेजोगे उस सेंटर की तरफ से आपको रिप्लाई आएगा, वो आपको अपने पास रखना है, उसकी प्रिंट आउट निकाल के आपको सेंटर में दिखानी है, जब भी आपको एंट्री मिलेगी। कोरोना रिपोर्ट भी आपको लेके जानी है भाई, ठीक है। मैं आपको बता दूं, और आपको मार्क्स भी लेके जाना है जब भी आपको एंट्री मिलेगी। और मैं आपको बता दूं, जिस बंदे ने यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नहीं करेगा उसको बिल्कुल भी एंट्री नहीं दी जाएगी, यहाँ पे क्लियरली बताया गया है भाई, ठीक है। तो आपको अगर ये चार्ट चाहिए तो मेरे Instagram पे मिल जाएगा। और मैं आपको बता दूं, जल्दी से जल्दी भाई यहाँ पे क्या कहते हैं रजिस्ट्रेशन कर लीजिए, क्योंकि आप ऐसा ना हो कि लेट हो जाएं। जैसे कि एम अहमदनगर का हो गया था, बट पता नहीं चला था कब कब वहाँ पर रजिस्ट्रेशन हो गया था। तो मैं आपको बता दूँ, जल्दी से यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कर लीजिए। कोई भी परेशानी हो तो Instagram को भाई मैसेज कर देना, नहीं तो कमेंट कर देना, नहीं तो मेरा व्हाट्सएप ग्रुप भी है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिए हुए हैं भाई, वहाँ से ज्वाइन करके पूछ सकते हो। Thanks to watching, bye bye.